खबरों के मुताबिक इजरायली टैंकों ने उत्तरी गाजा के इंडोनेशियाई अस्पताल को घेर लिया है। वहीं हमास के तहत काम करने वाले स्वास्थ्य मंत्रालय ने दावा किया है कि रविवार रात को यहां इजरायली सेना के हमले में 12 लोगों की जान गई है। अस्पताल के निर्देशक डॉक्टर मारवान अल सुल्तान ने बीबीसी को बताया कि मरीजों के ऑपरेशन के बाद देखभाल के लिए बने विभाग को हमले में नुकसान पहुंचा है। सोमवार को उन्होंने बताया कि रुक रुक कर गोलीबारी की आवाज सुनी जा सकती है और इजरायली सैनिक अस्पताल से सिर्फ 20 मीटर दूर है। इसी बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख ने कहा है कि वहां स्तब्ध है। टेड्रोस अदनोम घेब्रेयेसस ने एक्स पर लिखा है कि स्वास्थ्य कर्मियों और नागरिकों को ऐसे खतरे में कभी नहीं डालना चाहिए, खासकर एक अस्पताल में। गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता अशरफ अल कुंद्रा ने इजरायल पर उत्तरी इलाके के अस्पतालों पर शिकंजा कसने का आरोप लगाया है। उन्होंने समाचार एजेंसी एएफपी से कहा कि यहां मौजूद करीब 200 मरीजों को बस से खान यूनिस के नासिर अस्पताल ले जाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि रेड क्रॉस की इंटरनेशनल कमेटी बाकी बचे 400 मरीजों को निकालने में मदद कर रही है। इसी बीच समय से पहले पैदा हुए 28 बच्चों को रविवार को इजरायली घेराबंदी में आए अलशिफा अस्पताल से निकालकर इलाज के लिए मिस्र ले जाया गया है।